तो दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख सकते हैं ढेर सारे प्रेजेंटेशन टेम्पलेट है जिनकी मदद से आप एक अट्रैक्टिव बिजनेस प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। अब आपको पावर पॉइंट की जरूरत नहीं है। नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश डवले लेके आया हूँ आपके लिए 17 ऐसी website और ai tools की इंफॉर्मेशन जिनकी मदद से आप अपने ऑफिस का काम आसान कर सकते हैं। तो अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हो ये 17 AI बेस्ड website, तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, जिसमें मैंने यहाँ पे पिक किया है Visme dot co website. Visme dot co website एक ऐसी website है जिसमें आप एक स्टनिंग प्रेजेंटेशन तैयार कर सकते हैं। रेडीमेड टेम्पलेट्स यहाँ पे आपको लाखों मिल जाते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, आप टेम्पलेट्स पे क्लिक करो, presentation, charts and map, social media graphics. तो आप जिस प्रकार का प्रेजेंटेशन बनाना चाहते हैं उस प्रकार का यहाँ पे रेडीमेड आपको टेम्पलेट मिलेगा। और जैसे आप कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट करके उसे एडिट करने के लिए लेते हो तो आपको ढेर सारे ऑप्शंस भी मिल जाते हैं कि भाई इसमें हेडर क्या होना चाहिए, फॉन्ट कैसा होना चाहिए, डायग्राम्स कौन कौन से ऐड करने हैं, आप इस प्रेजेंटेशन में ऐड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है, नंबर वन पोजीशन पे, इसलिए मैंने इसे रखा है। अब बढ़ते हैं नंबर टू की तरफ। अब नंबर दो पे है हमारे पास chat with any documents online for free. ये है LightPDF डॉट कॉम की तरफ से एक टूल जिसकी मदद से आप किसी भी डॉक्यूमेंट से चैट कर सकते हैं। बेसिकली डॉक्यूमेंट के अंदर के कंटेंट के ऊपर आप सवाल पूछ सकते हैं, जैसे पीडीएफ हो सकता है, वर्ड हो सकता है, एक्सेल फाइल हो सकता है, पीपीटी फाइल हो सकता है। करना क्या है, यहाँ पे सिलेक्ट फाइल्स पे क्लिक करना है और आपकी फाइल यहाँ पे सिलेक्ट कर देनी है। जैसे मैंने एक एग्रीमेंट यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया एग्जाम्पल के लिए, तो इस एग्रीमेंट के अंदर क्या क्या कंटेंट है पहले वो समरी निकालेगा, उसके ऊपर कुछ सवाल भी दिखाएगा और आप खुद से भी सवाल टाइप करके पूछ सकते हैं कि भाई इस एग्रीमेंट में क्या क्या है। या फिर आपके पास कोई एक्सेल फाइल है, उसमें कोई कैलकुलेशन आपको चाहिए, सिटीज़ का टोटल चाहिए, तो वो भी आप इसे पूछ सकते हैं। अपने एक्सेल फाइल यहाँ पे अपलोड करने और पूछना है। तो यहाँ पे देखिए उसने समरी बताया कि भाई ये एक एग्रीमेंट है जो ये दो पर्सन के बीच में है, बाद में कितने महीने के लिए क्या क्या रेंट चल रहा है, सब कुछ यहाँ पे उसने बताया है। तो उसके बाद उसने कुछ सवाल भी दिए हैं, who are the parties involve in the lease and licence agreement. अगर इस सवाल का जवाब चाहते हो तो इस पर क्लिक करो, ये डायरेक्टली जवाब दे देगा। लेकिन मैं कुछ अलग सवाल पूछना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ इस एग्रीमेंट के अंदर विटनेस कौन कौन है, उनके नेम मुझे बताओ। तो मैं विटनेस नेम टाइप करूँगा यहाँ पे और आप देख सकते हैं विटनेस नेम्स आ चुके हैं, राइट। तो ऐसे ढेर सारे सवाल आप पूछ सकते हैं। इस टूल को ज़रूर यूज़ करके देखिए, free है फिलहाल तो light P D F dot com की तरफ से ये टूल है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। अब टूल नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। अब क्या होता है, मैं एक ब्लॉग पढ़ रहा हूँ website के ऊपर और इस ब्लॉग के ऊपर ढेर सारे एडवर्टाइज आती है या फिर बीच बीच में अनवांटेड कंटेंट भी है और मैं इसे प्रिंट करना चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, देखिए ये जो कंटेंट है ये प्रॉपर ऑर्गेनाइज नहीं है, ऑर्गेनाइज करके मुझे इसका पीडीएफ बनाना है, प्रिंट करना है, जो भी है। तो मैं यहाँ पे यूआरएल जो दिखाई दे रहा है ना इस ब्लॉग का, वो यूआरएल को कॉपी करूँगा और मैं विजिट करूँगा प्रिंट फ्रेंडली डॉट कॉम, ये website प्रिंट फ्रेंडली, नाम से फ्रेंडली है तो भाई देखते हैं क्या होता है इससे। प्रिंट फ्रेंडली, आपको यूआरएल को यहाँ पे पेस्ट करना है, प्रीव्यू कर देना है। आपका जो यूआरएल के अंदर कंटेंट है उसे प्रॉपरली ऑर्गेनाइज यहाँ पे करेगा और आपको अलाउ भी करेगा कि भाई इसमें से कुछ चीज़ें हैं जो आपको नहीं दिखानी आपके प्रिंट में, तो वो आप डिलीट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑर्गेनाइज होके आ चुका है, आप देख सकते हैं, स्क्रॉल कर सकते हैं। अब आपको लगता है कि यार ये जो ऐड दिख रही है बेसिकली यहाँ से आप इसे डिलीट कर सकते हैं। ये देखिए, आप स्क्रॉल कीजिए नीचे और आपको ये यहाँ पे एक ऐड दिखाई दे रही है। ये बेसिकली हमारी ऐड है हमारी कोर्सेज की, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, एप्लीकेशन की लिंक जहाँ पे हमारे कोर्सेज चालू है। तो ये जो है बेसिकली मुझे नहीं चाहिए तो मैं रिमूव कर सकता हूँ। तो ऐसे जो कंटेंट मुझे नहीं चाहिए मैं रिमूव कर सकता हूँ। और फाइनली ये हो गया हमारा क्लीन एंड नीट पीडीएफ। तो मैं इसे पीडीएफ में जनरेट कर सकता हूँ या मैं प्रिंट भी कर सकता हूँ। तो इस टूल का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, राइट। तो अब बढ़ते टूल नंबर फोर की तरफ। ये टूल काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है जिसकी मदद से आप कंटेंट राइट कर सकते हैं, जिसका नाम है राइटर डॉट मी। ये website मैंने ऑलरेडी विजिट की, इसमें आपको लॉगिन कर लेना है और उसके बाद आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, भाई कौन से लैंग्वेज में आप कंटेंट लिखना चाहते हो। ढेर सारे लैंग्वेज है, हिंदी इंग्लिश आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ पे टोन भी सिलेक्ट करना है कि भाई आपको कैसा कंटेंट चाहिए। मैं, मुझे चाहिए इंफॉर्मेटिव कंटेंट, तो मैंने इंफॉर्मेटिव लिया। उसके बाद चूज़ अ केस, आप क्या करना चाहते हो, आप ब्लॉग लिखना चाहते हैं या फिर आप कोई बिजनेस आइडियाज़ के ऊपर कंटेंट लिखना चाहते हैं, यहाँ पे ढेर सारे कवर लेटर के ऊपर लिखना चाहते हो, तो यहाँ पे ढेर सारे आपको मिल रहे हैं टॉपिक। तो आप एक टॉपिक सेलेक्ट कर लो। मैंने लिया ब्लॉग, मैं ब्लॉग लिखना चाहता हूँ। और उसके बाद आप एक कीवर्ड लिखो कि भाई किसके ऊपर ब्लॉग लिखना चाहते हैं। मैं CHATGPT के ऊपर ब्लॉग लिखना चाहता हूँ, तो मैंने लिख दिया यहाँ पे CHATGPT और राइट फॉर मी। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा राइट फॉर मी पे, तो ये काम शुरू कर देगा। इसका AI टूल प्रॉपरली काम शुरू करेगा और एक आपको अच्छा सा कंटेंट लिख के देगा। बेसिकली CHATGPT भी ये कंटेंट लिख के देगा, लेकिन यहाँ पे ये बोल्ड वगैरह भी करके देगा। प्रॉपर कंटेंट आ रहे हैं आपके सामने। और आप इस कंटेंट को फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं, यहाँ से फॉर्मेटिंग टूल वगैरह भी दिया है, इसे कॉपी करके आप डायरेक्टली website के ऊपर अपलोड कर दीजिए। कंटेंट राइटिंग यहाँ पे हो गया आपके लिए। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है कंटेंट राइटर के लिए, आप भी इसे ट्राई कीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टूल की तरफ। तो चलिए मैंने आपको कंटेंट राइटिंग तो बता दिया। अब आपको वीडियो अगर जनरेट करना है, जो कंटेंट आपने लिखा है, तो वो आप इसकी मदद से कर सकते हैं, studio dot D dash I D dot com इस website की मदद से। अब यहाँ पे करना क्या है, बस इस website के ऊपर आने के बाद आपको आपकी स्क्रिप्ट जो है यहाँ पे टाइप कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है कि भाई आपको वॉइस किसका चाहिए, राइट। यहाँ पे वॉइस भी सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे आप लैंग्वेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और ये सब सिलेक्ट करने के बाद आपको एक एंकर भी सिलेक्ट करना पड़ेगा। आप चाहते हैं कि भाई इनसे आप नरेट करवाना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप बना सकते हैं आपका एक वीडियो, एक फेस वीडियो हो जाएगा, आपका फेस नहीं आएगा, इनका फेस आएगा, वॉइस यहाँ से आ जाएगी, आपने जो स्क्रिप्ट लिखी है वो यहाँ से आएगी और जनरेट वीडियो पे क्लिक करना है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग website है, अगर आप फेसलेस वीडियो बनाना चाहते हो तो इस website की मदद से बना सकते हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। अब बढ़ते हैं website नंबर सिक्स या टूल नंबर सिक्स की तरफ।
ये है क्लीन अप डॉट पिक्चर्स, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। बस आपको क्या करना है, यहाँ पे click here to drag image file, यहाँ पे क्लिक करो या फिर डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं इमेज को। जैसे मेरे पास एक डेस्कटॉप पे इमेज है, मैंने इसे यहाँ पे ओपन किया। तो अब इस इमेज में ये जो माउस दिख रहा है ना, ये मैं हटाना चाहता हूँ। तो मैं करूँगा क्या, यहाँ पे यहाँ पे पहले ब्रश की साइज़ में कम करूँगा, इस माउस के ऊपर घुमाऊँगा, राइट। इस तरह से आप माउस के ऊपर घुमाओ और ये माउस थोड़ी देर में अभी यहाँ से गायब हो जाएगा, राइट। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है। अगर आपके फ़ोटो में अनवांटेड चीज़ है तो आप वो इस टूल की मदद से गायब कर सकते हैं। ओहो, और यहाँ से इस इमेज को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो क्लीन अप डॉट पिक्चर्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा, हम सबके काम आती है, क्योंकि हम फोटो जब खींचते हैं तो बाद में पता चलता है यार बैकग्राउंड में कुछ अनवांटेड चीज़ है, तो वो आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। टूल नंबर सेवन की तरफ अब बढ़ते हैं। यह है क्रिस्प डॉट ए आई, जिसकी मदद से आप वॉइस को क्लीन कर सकते हैं। जैसे कि आप कुछ रिकॉर्ड कर रहे हो और फैन चालू रह गया है और फैन का नॉइज़ आ रहा है, तो वो नॉइज़ आप इसकी मदद से रिमूव कर सकते हो। तो ये एक ए आई टूल है जिसकी मदद से ऑटोमेटिकली आपका वॉइस क्लीन हो जाएगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इससे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हो तो आपको इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। अब बढ़ते हैं टूल नंबर एट की तरफ। यह है बिटोन डॉट ए आई, जिसकी मदद से आप यहाँ पे कॉपीराइट फ्री म्यूजिक जनरेट कर सकते हैं। बहुत सारी बार क्या होता है, हमें बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना होता है हमारे वीडियो में, या फिर हमें कहीं पे म्यूजिक यूज़ करना है तो वो कॉपीराइट आ जाता है। तो ऐसे में आप इस website की मदद ले सकते हैं। यहाँ पे आप फ्री में म्यूजिक जनरेट कर सकते हैं। बस आपको सिलेक्ट करना है कि भाई कौन से टाइप का म्यूजिक तैयार करना है। यहाँ पे ये म्यूज़िक जनरेट करके देगा और जिसके ऊपर आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। तो ये website को भी ज़रूर ट्राई कीजिए। अब बढ़ते हैं website नंबर नाइन की तरफ। ये है क्लीन वॉइस डॉट ए आई, इसकी मदद से भी आप जैसे क्रिस्प से आप बैकग्राउंड नॉइज़ रिमूव कर सकते हैं, वैसे ही यहाँ पे आप बैकग्राउंड नॉइज़ भी रिमूव कर सकते हैं। साथ ही में जैसे होता है ना कभी-कभी बात करते समय हम अटकते आ, करते हैं, तो वो भी आप रिमूव कर सकते हैं। साथ में क्लिक रिमूव कर सकते हैं, हम रिमूव कर सकते हैं, ऐसा आवाज़ साउंड आता है तो वो भी आप रिमूव कर सकते हैं। तो ये एक प्रॉपर वॉइस अगर आपको चाहिए, जैसे आप पॉडकास्ट वगैरह लेते हो तो यहाँ पे इसकी मदद से आप कर सकते हैं क्लीन वॉइस डॉट ए आई। तो अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो तो इसकी भी आपको ज़रूरत हो सकती है। अब बढ़ते हैं टूल नंबर टेन की तरफ। यह है फ्लेयर डॉट ए आई, जिसकी मदद से आपके प्रोडक्ट की इमेज को आप अट्रैक्टिव तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं। आपको फोटोशॉप कोरल वगैरह नहीं आता है, नो प्रॉब्लम, आप प्रोडक्ट की इमेज यहाँ पे अपलोड करो और उस प्रोडक्ट की इमेज को आप एक अच्छा सा बैकग्राउंड दे सकते हैं, प्रेजेंट कर सकते हैं। तो ज़रूर इसे ट्राई कीजिए, Flair dot A I. Tool number eleven Synthesia dot I O, जिसकी मदद से आप यहाँ पे वीडियो जनरेट कर सकते हो। ए आई बेस्ड वीडियो जनरेट करना है तो आप इस टूल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये स्टूडियो डॉट डी की तरह ही काम करता है, जैसे मैंने पहले भी बताया था आपको। वैसे आप यहाँ पे 120 लैंग्वेजेस में वीडियो तैयार कर सकते हो। तो ये टूल भी आपको ट्राई करना चाहिए ज़रूर। टूल नंबर ट्वेल्व है डिक्टेशन डॉट आई ओ, जिसमें आप वॉइस टाइपिंग कर सकते हैं। आप यहाँ पे ढेर सारी लैंग्वेजेस सेलेक्ट कर सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश, मराठी, जो भी लैंग्वेजेस है, बहुत सारे लैंग्वेजेस यहाँ पे सपोर्ट होता है। और उस लैंग्वेजेस में जैसे आप माइक पे बोलोगे वैसे वो टाइप होते जाएगा। तो आपका यहाँ पे टाइपिंग का काम बच रहा है। अगर आप टाइपिंग नहीं करना चाहते तो भाई वॉइस टाइपिंग कर लो इस टूल की मदद से, डिक्टेशन डॉट आई ओ। अब टूल नंबर थर्टीन की तरफ बढ़ते हैं।
इस टूल में आप इमेज का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं, रिमूव डॉट बीजी। इसके लिए क्या करना है, अपलोड इमेज यहाँ पे ऑप्शन आपको दिखाई देता है, इसको सिलेक्ट कीजिए। आपके पास जहाँ पे भी इमेज पड़ी है जिसका बैकग्राउंड आप रिमूव करना चाहते हैं उस इमेज को आप यहाँ पे अपलोड कर दो और अपलोड करते ही ये यहाँ पे बैकग्राउंड रिमूव कर देगा। वाह, इंटरेस्टिंग है ना। ये देखिए ओरिजिनल कैसा था, यहाँ पे देखिए पूरा पूरा पानी गायब कर दिया इसने, समंदर था पीछे तो वो पूरा गायब कर दिया है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये है background remove tool remove dot BG, जरूर ट्राई कीजिए। अब बढ़ते हैं टूल नंबर 14 की तरफ। ये है I M G larger dot com. ये इमेज के ऊपर काम करने के लिए बेसिकली ढेर सारे काम यहाँ पे आप कर सकते हैं और कुछ फ्री टूल्स है जैसे कि इमेज को इन्हांस आप कर सकते हैं, मैजिक इरेजर भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, जैसे क्लीन अप डॉट पिक्चर करता है वैसे ही यहाँ पे कार्टूनाइजर, राइट, यहाँ पे इमेज को कार्टून में कन्वर्ट कर सकते हैं, डी नॉइजर भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं एक इन्हांसर यूज़ करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे करना क्या है, बस इन्हांसर, इन्हांसर के लिए आपकी एक इमेज आपको सिलेक्ट कर लेनी है, ओपन कर लेनी है और उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट बटन पे क्लिक कर लेना है और कुछ ही सेकेंड्स के अंदर ये प्रोसेसिंग करेगा और आपको डाउनलोड ऑप्शन दे देगा। डाउनलोड ऑप्शन से आप इस इमेज को डाउनलोड करके देखो और ये ओरिजिनल इमेज मैंने साइड में ओपन करके रखी है, ये ओरिजिनल ऐसी थी, इन्हांस होने के बाद देखिए, राइट, आपको दिखाई दे रहा है इन्हांस होने के बाद क्या हो रहा है, कलर कॉम्बिनेशन यहाँ पे देख सकते हैं चेंज हो चुका है। सो इस टूल को भी ज़रूर ट्राई कीजिए। अब बढ़ते हैं टूल नंबर 15 की तरफ। ये है ऑटो ड्रॉ डॉट कॉम। ये ड्राइंग स्पेशलिस्ट ए आई है। अगर आपकी ड्राइंग मेरी तरह ही वीक है, जैसे मुझे भी स्कूल में ड्राइंग निकालने के लिए बोला जाता था तो मैं ज़्यादातर पहाड़ी निकालता था क्योंकि ड्राइंग नहीं आती थी मुझे अच्छे से। तो अगर आपकी भी ड्राइंग ऐसे है तो बेसिकली करना क्या है, यहाँ पे ऑटो ड्रॉ पे आना है, आपको बस ड्रॉ करना है। मुझे एक बाइसिकल यहाँ पे ड्रॉ करनी है तो मैं क्या करूँगा, दो पहिए मतलब दो सर्कल यहाँ पे ड्रॉ करूँगा और इसको बस ऐसे ज्वाइन कर दूंगा। जैसे मैं ज्वाइन करूँगा वो समझ जाएगा कि भाई आपको कुछ ऐसे बाइसिकल वगैरह चाहिए। यहाँ पे ऊपर देखिए, ऊपर यहाँ पे देखिए उसने बाइसिकल ला के रख दी आपके लिए। तो यहाँ पे क्लिक करो, ये अलग-अलग डिज़ाइन की आप बाइसिकल ले सकते हैं। तो आपको बस ड्रॉ करना है, आपको ट्री ड्रॉ करना है। ट्री तो वैसे बहुत सिंपल रहता है, तो बस ट्री का शेप यहाँ पे आपको बना लेना है प्रॉपरली। तो जैसे आप शेप बना लोगे उसको पता चलेगा कि भाई आपको एक ट्री ड्रॉ करना है। वैसे ही वो ट्री वगैरह बहुत सारे देगा, यहाँ से आपको ट्री से लेकर आप कर सकते हैं और बहुत सारे और भी ऑप्शंस आपको देगा कि भाई शायद आप ग्लास ड्रॉ करना चाहते हैं, राइट। तो यहाँ पे ऑटो ड्रॉ डॉट कॉम ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है। आप जो भी ड्राइंग बनाना चाहते हैं फटाफट बन जाएगी। आप बस उसका शेप बना दो, जैसे मुझे माउस ड्रॉ करना है तो मैं बस एक ऐसा शेप बना देता हूँ यहाँ पे और थोड़ा सा यहाँ पे इस तरह से मैं बना दूंगा। तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं माउस आप बनाना चाहते हैं शायद, राइट, बन गया, राइट। अब बढ़ते हैं टूल नंबर 16 की तरफ। ये है वीडियो डॉट ए आई, जिसकी मदद से आप यहाँ पे लॉन्ग वीडियोस को शॉर्ट वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं क्विकली और इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आपके अगर बड़े वीडियोस है, कंटेंट क्रिएटर है आप, तो उनको आप शॉर्ट्स में कन्वर्ट करना चाहते हैं, आप इंस्टाग्राम पे उन्हें अपलोड करना चाहते हैं तो इस टूल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप यूट्यूब, इंस्टाग्राम, टिकटॉक तो ऑफकोर्स अपने यहाँ पे बैन है तो उसे छोड़ दो, लेकिन लिंक्डइन, फेसबुक के लिए यहाँ पे शॉर्ट वीडियोज़ तैयार कर सकते हैं इस टूल की मदद से, तो इसे भी ज़रूर इस्तेमाल कीजिए।
अब बढ़ते टूल नंबर 17 जो कि हमारा आखिरी ai टूल है, जिसकी मदद से आप AI बेस्ड इमेज जनरेट कर सकते हैं, जिसका नाम है मिड जर्नी। इसके ऊपर बस आपको लिखना है कि भाई आपको इमेज कैसे चाहिए, जैसे आप लिखोगे वैसे ही इमेज वो जनरेट करके देगा। AI बेस्ड इमेज जनरेटर है, जो इमेज आपको गूगल पे सर्च करने से नहीं मिलेगी, राइट। काफ़ी इंटरेस्टिंग इमेजेस जनरेट होती है और ये बिल्कुल free है। इसे कैसे इस्तेमाल करना है इसका एक step by step detail video मैंने बनाया है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। इसके ऊपर साइन इन कैसे करना है या कैसे आप बना सकते हो, कितने मिनट का यहाँ पे free रहता है, सारी चीज़ें मैंने उस वीडियो में डिटेल में मेंशन की है, तो आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। साथ ही में मैंने इसमें से LightPDF डॉट कॉम जो टूल आपको बता, जिसमें आप डॉक्यूमेंट के साथ चैट कर सकते हैं, उसका भी एक डेडिकेटेड वीडियो है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये थे 17 AI बेस्ड टूल। आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही में शेयर कीजिए, और मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में मेरे एप्लीकेशन की लिंक दी है, जहाँ से आप घर बैठे बैठे कोर्सेज सीख सकते हैं विथ आईएसओ सर्टिफिकेट, घर बैठे बैठे इन ऐप वीडियो डाउनलोड भी फीचर्स है, तो अभी चेकआउट कीजिए, एप्लीकेशन के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, राइट। अभी डाउनलोड कीजिए और चेकआउट कीजिए कि भाई वहाँ पे कौन-कौन से कोर्सेस है, कौन-कौन से आपके काम के है कोर्सेस, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और बहुत ही कम फीस में हमने ये कोर्सेज आपके लिए रखे। तो चलिए आप एप्लीकेशन के ऊपर रजिस्टर करेंगे ये मानकर मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.